नमस्ते गाइस, आशीष here from NamasteTech। हमारे पास है Redmi Note 11 Pro 5G model और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इसके बेस्ट टिप्स एंड ट्रिक्स जो आप डेली यूज करके अपने फ़ोन का एक्सपीरियंस और भी बेटर कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे सिक्योरिटी ऐप से। यहाँ पे आपको कुछ फीचर्स बहुत अच्छे मिलते हैं, जैसे कि ऐप लॉक। तो ऐप लॉक में आपको करना क्या है या आप क्या कर सकते हो कि आप अपने एप्लीकेशंस को लॉक कर सकते हो ताकि कोई और देख नहीं सके। So for example gallery app मैंने लॉक किया हुआ है, एम आई अकाउंट से आप कनेक्ट कर लेना तो वो रिकवरी का ऑप्शन आपका बढ़ जाएगा और ये लॉक हो गया। दूसरा एक और चीज़ है कि आप चाहो तो गैलरी ऐप जो है यहाँ पे उसको फिंगरप्रिंट से भी आप अनलॉक कर सकते हो। तो दोनों ऑप्शन है, फेस अनलॉक का भी ऑप्शन है, कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा। नेक्स्ट चलते हैं डुअल ऐप्स की तरफ। तो यहाँ पे आप एप्लीकेशंस को डुप्लीकेट कर सकते हो। फॉर एग्जांपल फेसबुक का अगर आपके पास दो अकाउंट है तो आप उसको इनेबल कर दो और साथ ही साथ आप कुछ प्रेफरेंसेस कर सकते हो कि कहाँ डिफ़ॉल्ट शेयरिंग होनी चाहिए, साइन इन कैसे होगा, ऑलवेज आस्क होगा, wake using Google Assistant etcetera etcetera. Individual apps के इंडिविजुअल फीचर्स हैं। तो फेसबुक हम लोगों ने ऑलरेडी किया हुआ है। तो यहाँ देख सकते हो कि फेसबुक का एक ऐप यहाँ पे है और एक ऐप यहाँ पे है, तो डुप्लीकेट ऐप्स हो गए। उसके अलावा आपको मिलता है सेकंड स्पेस, यानी कि एक और फ़ोन का स्पेस सेटअप कर लो ताकि आप दो अलग अलग अकाउंट यूज़ कर सको सिंगल फ़ोन पे। गेम टर्बो है तो गेमिंग एक्सपीरियंस बढ़ाना है तो आप गेम टर्बो में जाके गेम ऐड करो, उसको कॉन्फ़िगर कर लो। तो ये तो हो गया ऐप लॉक। अब हम चलते हैं नोटिफिकेशन पैनल की तरफ। दो तरह का है, एक ये वाला है और एक ये वाला है। तो एक से एक्शन सेंटर खुलता है, दूसरे से नोटिफिकेशन खुलता है। इसको चेंज कर सकते हो, जो मैं आपको बाद में बताऊंगा। तो हम चलते हैं डायरेक्ट सेटिंग्स की तरफ। तो ऊपर के ऑप्शंस तो नॉर्मल है, जो मेन मेन ऑप्शन है वो देखते हैं। तो always on display and lock screen. Always on display आप ऑन कर सकते हो, बैटरी थोड़ा ज़्यादा जाएगा बट दिखने में बहुत अच्छा लगता है। उसके अलावा नोटिफिकेशन इफेक्ट, ये भी one of my favourite feature है। कोई नोटिफिकेशन आएगा तो इस तरह से ग्लो करेगा, आप दूसरे ग्लोइंग इफेक्ट्स वगैरह को भी चूज कर सकते हो। फिर है raise to wake up. So जैसे ही आप फ़ोन उठाओगे फ़ोन अपने आप वेकअप हो जाएगा, लाइट दिखने लगेगा, easy to see, quick notification. Double tap to wake up और टर्न ऑफ स्क्रीन, तो इसको आप ऑन कर लो। तो जब आपका फ़ोन लॉक रहेगा आप डबल टैप करोगे तो ये यहाँ पे फ़ोन ऑन कर देगा, डबल टैप करोगे तो सो जाएगा। और ये ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का भी डेमो हो गया। नेक्स्ट इसमें ग्लांस फॉर एम आई है। अगर आपको लॉक स्क्रीन पर अलग अलग चीज़ें पसंद है तो आप उसको यूज़ कर सकते हो। चार्जिंग एनिमेशन लॉक डिवाइस पे आप देख सकते हो, कैमरा लॉन्च कर सकते हो आप वॉल्यूम डाउन करके, ये काम करेगा अगेन लॉक स्क्रीन पे। तो आप डबल डाउन करोगे वॉल्यूम को तो कैमरा लॉन्च हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं डिस्प्ले की तरफ। तो डिस्प्ले में आपको डार्क मोड मिल रहा है, शेड्यूल कर सकते हो, रीडिंग मोड है, कलर स्कीम है, रिफ्रेश रेट अगर आपको 90 हर्ट्ज वाला या 120, एक्चुअली इसमें 60 और 120 है, 90 नहीं है और ऑटोमेटिक नहीं है, तो आप 120 हर्ट्ज में कर सकते हो। थोड़ा हो सकता है बैटरी का कंजम्पशन ज़्यादा होगा बट स्मूथ स्क्रॉलिंग। फिर आप फॉन्ट चेंज कर सकते हो, ये आपको थीम्स में लेके जाएगा जहाँ पे आप अलग-अलग तरह के फॉन्ट्स डाउनलोड कर सकते हो, कुछ पेड है कुछ फ्री है। टेक्स्ट साइज आप चेंज कर सकते हो, छोटा बड़ा जैसी आपकी इच्छा। नेक्स्ट चलते हैं साउंड एंड वाइब्रेशन में, और इसमें जो चीज़ देखना है वो है इनके एडिशनल सेटिंग में। और जो साउंड इफेक्ट बंद करने को कह रहा हूँ वो ये सब है, dial pad tones, tap sound, play sound when locking device, taking screenshot, uninstalling apps, deleting item. ये सब क्या होता है कि एक तरह का आइडेंटिफायर होता है, दूसरे को पता चल जाता है कि आप कुछ कर रहे हो, तो इससे आप इसको बंद कर सकते हो। नेक्स्ट चलते हैं नोटिफिकेशन एंड कंट्रोल सेंटर में। तो अलग-अलग तरह से आप कर सकते हो। कंट्रोल सेंटर स्टाइल आप चाहो तो ओल्ड वर्जन में रिवर्ट कर सकते हो, न्यू वर्जन तो मैं आपको दिखा ही चुका हूँ। उसके अलावा ऐप नोटिफिकेशन को आप मैनेज कर सकते हो। नोटिफिकेशन शेड आपको कैसा चाहिए, MIUI वाला चाहिए या एंड्रॉयड वाला चाहिए, वो आप डिसाइड कर लो। नोटिफिकेशन इफेक्ट अगेन अलग-अलग तरह का एनिमेशन आप कर सकते हो। स्टेटस बार का है तो आपको स्टेटस बार भी क्या-क्या चाहिए, जैसे कि आप इंटरनेट की स्पीड कॉन्फ़िगर कर सकते हो, दिखा सकते हो। बैटरी इंडिकेटर कैसा चाहिए, बैटरी के अंदर बाहर या सिर्फ एक बार चाहिए। नॉच हाइड कर सकते हो अगर आपको ऐप्स के नॉच आपको नहीं पसंद है तो। नेक्स्ट चलते हैं होम स्क्रीन पे, तो काफ़ी कुछ है। डिफ़ॉल्ट लॉन्चर, होम स्क्रीन, आपको ऐप ड्रॉअर चाहिए कि नहीं चाहिए वो आप डिसाइड कर सकते हो। एक जो माइनस वन स्क्रीन होता है उसको आप डिसेबल कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल ये मेरा माइनस वन स्क्रीन है जो कि ऐप वॉल्ट है इनका। नाउ इसको मैं चाहूँ तो गूगल डिस्कवर में चेंज कर सकता हूँ। तो मैं अगर यहाँ जाता हूँ तो मुझे गूगल डिस्कवर मिलता है, और मैं इसको चाहूँ तो कम्प्लीटली हटा भी सकता हूँ। सिस्टम नेविगेशन, आपको अगर बटन्स पसंद है तो बटन्स, गेस्चर पसंद है तो गेस्चर्स भी है। आप मिरर बटन कर सकते हो, यानी कि इधर उधर कर सकते हो मेन्यू और बैक बटन को। बटन शॉर्टकट जो है वो आप कॉन्फ़िगर कर सकते हो कि पावर प्लस बैक क्या होगा, पावर प्लस होम क्या होगा, अलग-अलग तरह के ऑप्शंस हैं। एक अच्छा ऑप्शन है, अगर आपको यही स्टाइल रखना है तो और डिसेबल भी करना है तो आप इसमें चेंज कर सकते हो एप्लीकेशन बेसिस पे कि सपोज करो आप कैलकुलेटर यूज़ कर रहे हो, नेविगेशन बटन नहीं चाहिए तो आप उसमें डबल टैप करोगे तो वो गायब हो जाएगा। होम स्क्रीन लेआउट अगर आपको ज़्यादा चाहिए, फोर बाई सिक्स की जगह फाइव बाई सिक्स चाहिए, arrange items in recents, show memory status, अगर आपको मेमोरी स्टेटस चाहिए तो आप यहाँ पे मल्टीटास्किंग में ऊपर की तरफ मेमोरी स्टेटस भी दिखा सकते हो। ब्लर ऐप प्रीव्यूज मेरे हिसाब से one of the best options है किसी भी फ़ोन में। अगर आप कोई भी एप्लीकेशन का प्रीव्यू हाइड करना चाहते हो, जैसे कि सपोज करो कैलकुलेटर, ठीक है, तो अब हम जाते हैं यहाँ पे कैलकुलेटर को लॉन्च करते हैं, कैलकुलेटर आ गया। अब मैं अगर मल्टीटास्किंग में जाता हूँ, आप देख सकते हो इसका प्रीव्यू लॉक हो गया। तो ये एक बहुत अच्छा ऑप्शन है। कोई भी सेंसिटिव ऐप, डेटा सेंसिटिव हो, आपकी प्राइवेसी से रिलेटेड हो, उसको आप यहाँ से हाइड कर सकते हो। नेक्स्ट चलते हैं ऐप्स में। तो अच्छी चीज़ें हैं, जैसे सिस्टम ऐप सेटिंग में जाओ और सपोज करो म्यूज़िक को पकड़ लो, तो उसकी सेटिंग आप देख सकते हो यहाँ पे। फिर मैनेज ऐप्स है, मैनेज होम स्क्रीन शॉर्टकट, ये बहुत अच्छा है। सपोज करो आपको सर्विस एंड फीडबैक नहीं चाहिए तो आप इसको यहाँ से हटा सकते हो, तो इसको रिमूव कर दो। अब ये सिर्फ सेटिंग्स के थ्रू अवेलेबल होगा, ऐप डायरेक्टली गायब हो जाएगा। कुछ लोगों को सिस्टम के ऐप्स नहीं पसंद होते तो वो इससे हटा सकते हैं। फिर है अनइंस्टॉल्ड सिस्टम ऐप्स, यानी कि अगर आपने कोई सिस्टम ऐप्स को फोर्सली किसी भी तरह हटा दिया, उसको वापस डालना है। डुअल ऐप्स मैंने बता ही दिया, परमिशंस, ऐप लॉक सब स्टैंडर्ड फीचर है। अब चलते हैं एडिशनल सेटिंग्स की तरफ। तो यहाँ पे अच्छे अच्छे फीचर हैं, जैसे कि gesture shortcut, Google Assistant, take a screenshot, launch camera, turn on torch, इस तरह के सभी कुछ यहाँ पे हैं। और एक अच्छा फीचर जो है कि डबल टैप फिंगरप्रिंट सेंसर, यानी कि अगर आप डबल टैप करते हो अपने फिंगरप्रिंट सेंसर पे जो कि यहाँ पे है, तो क्या होगा। फॉर एग्जांपल मैं ये कॉन्फ़िगर करता हूँ, तो अब मैं स्क्रीनशॉट आ गया। बहुत ही अमेजिंग फीचर है एक्चुअली ये। गूगल असिस्टेंट लॉन्च कर लो विदाउट लॉन्ग प्रेस, इस तरह की चीज़ें आप करो, बहुत ही useful, I think one of the best features है ये यहाँ पे। फिर है स्क्रीन रिकॉर्डर। तो स्क्रीन रिकॉर्डर तो आपको एक्चुअली यहाँ पे मिलता है, ये रहा कैमरे वाला आइकन जो है, that can do screen recording and all. तो ये स्क्रीन रिकॉर्डर है, बट उसको कॉन्फ़िगर कैसे कर सकते हो आप, resolution, video quality, orientation, sound का सोर्स क्या होगा, माइक होगा कि सिस्टम होगा या आपको बिल्कुल चाहिए ही नहीं। फिक्स फ्रेम रेट आप उसको चेंज कर सकते हो, इसको डिसेबल करो। यहाँ पे फिक्स फ्रेम रेट इसको चाहो तो आप डिसेबल कर सकते हो, नहीं करोगे तो यहाँ पे आके कॉन्फ़िगर कर सकते हो। 15, 24, 30, मैक्सिमम 30 एफ पी एस तक अवेलेबल है। Lock screen to end recording again अच्छा फीचर है, अगर आप शांति से रिकॉर्ड करो, अचानक से कोई आने वाला हो, लॉक कर दिया और रिकॉर्डिंग ख़त्म, सेव भी हो जाएगा। टच गेस्चर दिखाओ, बटन टैप्स दिखाओ, ये सब अच्छे फीचर्स हैं। One handed mode very easy to implement, तो इसको करके देखते हैं। तो आप यहाँ पे हो, वन हैंडेड मोड, अब मैं ऐसे करता हूँ तो ये वन हैंडेड मोड में चला गया, बहुत ही ईजिली हो जाता है, कहीं भी करो तो वापस आप नॉर्मल आ सकते हो। मेमोरी एक्सटेंशन जिसको कि वर्चुअल रैम बोलते हैं, तो ये क्या करता है, पुराना कॉन्सेप्ट है, कंप्यूटर वगैरह में पहले के समय में होता था जब हार्ड डिस्क वगैरह यूज़ करते थे, अब तो एस एस डी आने लग गया। तो एस डी डी में क्या होता था कि वो कंप्यूटर उस एरिया को एज अ रैम यूज़ करता था कि भाई मेन रैम कम पड़ गई तो इसको यूज़ कर लिया। सेम फंडा यहाँ पे है मेमोरी एक्सटेंशन का। तो आप चाहो तो अगर आपका storage run out of storage नहीं कर रहे हो, यानी कि इनफ स्टोरेज है आपके पास, वन ट्वेंटी एट जी बी वाला मॉडल सपोज कर लो, बहुत स्टोरेज है, दो जी बी एलोकेट कर दो, क्या फ़र्क पड़ रहा है, तो आप उससे यहाँ पे इनेबल कर सकते हो। ना सपोज करो अगर आप रन आउट ऑफ स्पेस हो रहे हो, आपकी स्पेस की कमी पड़ रही है, तो आप आके इसको यहाँ बंद कर देना तो दो जी बी आपका फ्री हो जाएगा। स्पेशल फीचर्स को देखते हैं तो फ्लोटिंग विंडोज़ का फीचर है, तो अगर कोई नोटिफिकेशन आता है तो आप उसको इस तरह से करके और साइड में कर सकते हो। इसका पूरा डेमो दे रखा है तो आपको जैसी इच्छा आप वो कर सकते हो। कोई भी अगर सपोज करो मैसेज आया कुछ भी आया तो आप फ्लोटिंग विंडो इस तरह से करके साइड बाय साइड कर सकते हो। साइड बार अगर आपको पसंद है साइड में ऐसे तो साइड बार ले आओ, तो क्या है कि कुछ कुछ चीज़ें यहाँ पे आ जाएंगी, जैसे ये क्विक शॉर्टकट्स वगैरह आप इसको कॉन्फ़िगर कर सकते हो। उसके बाद सेकंड पेज है ही है लाइट मोड। अगेन अगर आप ये फ़ोन किसी ऐसे को एल्डरली को दे रहे हो कुछ देर यूज़ करने के लिए तो ये यूज़ कर लो, सब कुछ बिग साइज दिखने लगेगा, सिंपल टू यूज़ होगा। सो दैट्स इट, ये थे Redmi Note 11 Pro के best tips and tricks, best features. और अगर आप सोच रहे हो कि कौन सा वर्जन रन कर रहा है तो ये MIUI 13 रन कर रहा है और ये एंड्रॉयड, अगर मैं सही से पढ़ रहा हूँ तो एंड्रॉयड 11 पे है। बट अगर आप MIUI 13 use कर ही रहे हो तो I think this is more than enough for now. और एंड्रॉयड 12 का अपडेट जब भी आएगा तो आ ही जाएगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को जरूर लाइक करिएगा। देखने के लिए धन्यवाद।